नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मंदार और आप सबका स्वागत है मेरे चैनल It's My take में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम कंपैरिजन करेंगे लॉजिटेक के G512 Prodigy Gaming इस mechanical feel keyboard की लॉजिटेक के G512 Carbon ये ट्रू mechanical keyboard के साथ। लॉजिटेक का G213 keyboard साढ़े तीन से चार हज़ार रुपये के प्राइस ब्रैकेट में मिलता है, जबकि G512 ये नौ से दस हज़ार रुपये के प्राइस ब्रैकेट में मिलता है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि दोनों की बिल्ड क्वालिटी, फीचर सेट और यूज़र एक्सपीरियंस में क्या डिफरेंस है और क्या एक कीबोर्ड का दूसरे कीबोर्ड से दुगनी प्राइस होना जस्टिफाइबल है या नहीं। मैंने इन दोनों ही कीबोर्ड की डिटेल अनबॉक्स और रिव्यू बनाई है, आपने अगर वो नहीं देखी है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप पहले वो वीडियोस को भी देख लीजिए। तो आइए दोस्तों, इन दो कीबोर्ड्स की कंपैरिजन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बॉक्सेस देखेंगे। तो फिजिकल बॉक्सेस अगर आप देखें तो ये G512 का बॉक्स काफ़ी छोटा है और G213 का बड़ा है। उसका मेन कारण ये है कि G213 इस कीबोर्ड में इंटीग्रेटेड पाम रेस्ट आता है, इसके कारण ये बॉक्स बड़ा है। और G512 के साथ हमें इंटीग्रेटेड या सेपरेट कोई भी पाम रेस्ट नहीं मिलता है। G512 Carbon ये कीबोर्ड तीन वेरिएंट्स के साथ आता है, Gx blue, Gx red और Gx brown ये स्विचेस के साथ। मेरे पास जो ये वेरिएंट है जिसे आज हम कंपेयर करेंगे वो है Gx blue clicky switches. तो अब हम दोनों कीबोर्ड्स को देखते हैं। तो मैंने इन दोनों कीबोर्ड्स को प्लग किया है। दोस्तों, दोनों ही कीबोर्ड्स ये ब्रेडेड केबल के साथ आते हैं और दोनों ही USB 2 से कनेक्ट होते हैं और दोनों ही केबल्स की लेंथ 1.8 मीटर्स है। अगर हम वेट की बात करें तो G512 1130 grams का है। ये थोड़ा हेवी है क्योंकि ये मेटालिक बिल्ट है और हमारा G213 Prodigy ये 1000 ग्राम्स का है। दोनों ही कीबोर्ड्स को डेडिकेटेड गेमिंग मोड दिया गया है जिसमें कि विंडोज़ कीज़ और आपको चाहिए वो कस्टम कीज़ आप डिसेबल कर सकते हो जब आप गेम खेल रहे हो। जैसे ही हम इनको ऑन करते हैं, सबसे पहला डिफरेंस जो हमें दिखाई देता है विजुअली वो ये है कि G512 का RGB illumination ये G213 से काफ़ी ब्राइट है, लेकिन सारे RGB के फंक्शनैलिटी और RGB के पैटर्न्स हमें इस कीबोर्ड में भी मिलते हैं। सिर्फ फ़र्क यही है G512 के सारे जो डिफरेंट पैटर्न्स है जो हमें RGB में मिलते हैं वो हम यहाँ पे बटन्स के इस्तेमाल से कंट्रोल कर सकते हैं। G213 में भी ये सारे ऑप्शंस अवेलेबल है, लेकिन उसे कंट्रोल करने के लिए हमें लॉजिटेक के G HUB software का सहारा लेना पड़ता है क्योंकि डेडिकेटेड RGB control की मिसिंग है। हमें सिर्फ एक की दी गई है जिससे हम इसके RGB को ऑफ या ऑन कर सकते हैं। तो यहाँ पे फंक्शन कीज़ में हमें बहुत ज़्यादा ऑप्शंस अवेलेबल है जहाँ पे हम RGB का ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर सकते हैं।
और उसके पैटर्न्स भी कंट्रोल कर सकते हैं। अगर RGB की बात करें, दोनों ही कीबोर्ड को 16.8 मिलियन कलर RGB है। G213 का लॉजिटेक लोगो ये RGB इल्यूमिनेटेड है, लेकिन हमारे 512 का इल्यूमिनेटेड नहीं है। दोस्तों, अब हम बढ़ते हैं बिल्ड क्वालिटी की तरफ। तो ये टोटली मेटालिक बिल्ड है और ये एल्यूमिनियम मैग्नीशियम अलॉय से बनाया गया है, जबकि ये कीबोर्ड ये टोटल प्लास्टिक बिल्ड है। भले ही दोनों की साइजेस में डिफरेंस है, लेकिन टोटल की लेआउट और की गैप्स दोनों की ऑलमोस्ट सेम ही है। इस कीबोर्ड की बैक साइड पे हमें वायर मैनेजमेंट करने के लिए ग्रूव्स दी गई है, तो हमें चाहिए तो हम इस कीबोर्ड को लगाई हुई पेरिफेरल की वायर मैनेज कर सकते हैं। ये केबल मैनेजमेंट देने का मेन रीज़न ये है कि इस कीबोर्ड को एक यूएसबी पास थ्रू है, लेकिन हमारे दूसरे कीबोर्ड में ऐसे कोई भी यूएसबी पास थ्रू अवेलेबल नहीं है। अगर हम दोनों की की कैप्स निकालें तो हमें डिफरेंस समझता है कि यहाँ पे सेंटर से RGB इल्यूमिनेशन दिया गया है, जबकि यहाँ पे फ्रंट में ऊपर की तरफ RGB इल्यूमिनेशन दिया गया है। अगर हम की कैप्स की बात करें तो दोनों ही की कैप्स ये ट्रांसपेरेंट है बीच में से और उधर से RGB इल्यूमिनेशन आता है, लेकिन जो हमारे मैकेनिकल कीबोर्ड की की कैप है वो चेरी एमएक्स स्टाइल है और ये दूसरे कीबोर्ड की की कैप ये उनकी कस्टमाइज स्टाइल की है। दोस्तों, हमारे मैकेनिकल फील कीबोर्ड की जो नम लॉक्स और बाकी की जो स्टेटस इंडिकेटर्स है वो नॉन RGB में है, लेकिन हमारा मैकेनिकल कीबोर्ड की स्टेटस लाइट्स भी RGB में दी गई है। अगर आप बिल्ड क्वालिटी और लुक्स की बात करें तो बेझिझक हमारा मैकेनिकल कीबोर्ड ये लुक, फील और बिल्ड क्वालिटी में हमारे मैकेनिकल फील कीबोर्ड से बेटर है। बस फ़र्क ये है कि इसको कोई भी पाम रेस्ट नहीं दिया गया है, इसको हमें सेपरेटली थर्ड पार्टी सॉल्यूशन इस्तेमाल करना पड़ेगा, लेकिन हमारे मैकेनिकल फील कीबोर्ड को इंटीग्रेटेड पाम रेस्ट दिया गया है। अगर आप बिल्ड क्वालिटी की रेटिंग्स की बात करें, मैं इस कीबोर्ड को 9 ऑन 10 ज़रूर रेट करूंगा और इस कीबोर्ड को मैं 7 ऑन 10 रेट करूंगा। दोनों ही वेल बिल्ट है, लेकिन जो फ़र्क है प्लास्टिक बिल्ड और एक मेटालिक बिल्ड, ये फ़र्क एविडेंट है, लेकिन उनके कॉस्ट्स में भी वो रिफ्लेक्ट हो जाता है। अगर कीज़ की साउंड प्रोफाइल की बात करें तो इसकी साउंड प्रोफाइल थोड़ी ज़्यादा है क्योंकि ये Gx ब्लू स्विच है, लेकिन इसकी साउंड प्रोफाइल थोड़ी साइलेंट है क्योंकि ये Gx ब्राउन स्विच के ऊपर मॉडल्ड है। डेडिकेटेड मीडिया कंट्रोल्स हमारे मैकेनिकल कीबोर्ड में नहीं है, उसे इस्तेमाल करने के लिए हमें फंक्शन कीज़ और इन कीज़ का इस्तेमाल करना पड़ता है, लेकिन हमारे Mechanical feel keyboard में डेडिकेटेड मीडिया कंट्रोल्स दिए गए हैं। दोनों ही कीबोर्ड के की बाइंडिंग और RGB प्रोफाइल चेंज करने के लिए हमें लॉजिटेक के सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करना पड़ता है और उससे हम ये दोनों अचीव कर सकते हैं। अगर आप ओवरऑल की की फील्स की बात करें तो भले ही एक्चुएशन प्रेशर ऑलमोस्ट सिमिलर है, लेकिन जो मैकेनिकल बम्प हमें मिलता है और जो टैक्टाइल फील मिलती है मैकेनिकल कीबोर्ड की, वो इस कीबोर्ड में मिसिंग है, क्योंकि ये सिर्फ एक मैकेनिकल फील कीबोर्ड है और मेम्ब्रेन होने के कारण ये फीलिंग हमें नहीं मिल सकती। अगर डिज़ाइन एस्थेटिक्स की बात करें तो हमारे मैकेनिकल कीबोर्ड को फ्लोटिंग कीज़ दी गई है, जबकि हमारे मैकेनिकल फील कीबोर्ड की नॉर्मल कीबोर्ड के लेआउट की जैसी ही कीज़ दी गई है। एक मेजर बेनिफिट जो G213 keyboard के साथ आता है वो ये है कि ये मेम्ब्रेन होने के कारण 60 एम एल स्पिल रेजिस्टेंट है, जबकि हमारे मैकेनिकल कीबोर्ड को कोई भी लिक्विड स्पिल रेजिस्टेंस नहीं है। तो इस बात का ध्यान आप ज़रूर रखें। दोस्तों, ये दोनों ही कीबोर्ड लॉजिटेक के 2 इयर्स वारंटी के साथ आते हैं और जहाँ तक वारंटी सर्विस की बात करें, मेरे एक्सपीरियंस से मैं ये कह सकता हूँ कि लॉजिटेक की सर्विस ये वन ऑफ द बेस्ट है इंडिया में, किसी भी पेरिफेरल मैन्युफैक्चरर से कंपेयर करें तो। दोस्तों, G512 ये कीबोर्ड मैं कई सालों से यूज़ कर रहा हूँ और इस कीबोर्ड में मुझे एक बार RGB माल फंक्शन का इशू आया था, लेकिन वारंटी के अंडर लॉजिटेक ने उसे सीमलेसली मुझे रिप्लेस करके दिया था। तो यहाँ पे फाइनल वर्डिक्ट की अगर हम बात करें तो यह है कि बेझिझक G512 की लुक एंड फील, परफॉर्मेंस, ये हर चीज़ अच्छी है, लेकिन इसकी प्राइस भी G213 से दुगनी है। 3 से चार हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में मैं मानता हूँ कि G213 Prodigy Gaming ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। जिनको मैकेनिकल फील चाहिए उनके लिए ये फील यहाँ पे अवेलेबल है और चीप चाइनीज़ कंपनीज़ के कीबोर्ड लेने की जगह आप ये कीबोर्ड ज़रूर प्रिफर करें, क्योंकि ये आपको परफॉर्मेंस भी देगा और ये ज़्यादा ड्यूरेबल भी रहेगा उन कीबोर्ड्स के मुकाबले। तो दोस्तों, जिनका बजट ज़्यादा है वो बेझिझक G512 इस कीबोर्ड को चूज़ कर सकते हैं। इस कीबोर्ड में उनको की ऑप्शंस भी ज़्यादा मिल जाएंगे। आपको Gx blue, Gx red और Gx brown, ये तीनों की ऑप्शंस इस कीबोर्ड के मॉडल के साथ अवेलेबल है। दोस्तों, इन दोनों ही कीबोर्ड पे मैंने डिटेल अनबॉक्स और रिव्यूज़ बनाए हैं। अगर आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन पर्टिकुलर मॉडल्स के बारे में चाहिए तो आप ज़रूर उन वीडियोस को रेफ़र कीजिए। मैं लिंक भी यहाँ ऊपर उनकी दे रहा हूँ। तो इसी के साथ मैं आशा करता हूँ कि आपको यह कंपैरिजन पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब कीजिए और अगले वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन भी ज़रूर दबाइए। तो अगली बार फिर मिलेंगे, धन्यवाद।